नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the sports teacher में। हमारे चैनल का मेन एम है फिजिकल एजुकेशन के कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करना, डाउट्स को क्लियर करना, जिसके लिए हम वीडियोस को बना के पोस्ट करते रहते हैं अपने चैनल पर। और साथ ही में हम डाउट्स को क्लियर करने के लिए फिजिकल एजुकेशन के रिलेटेड ऑनलाइन क्लासेस चलाते हैं जूम मैट पे, आपके गूगल मीट, टीचमिंट ऐप, जो भी टीचिंग ऐप्स हैं उनके ऊपर हमारी क्लासेस चलती हैं। अगर आप उन क्लासेस में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर हमें व्हाट्सएप मैसेज करें, हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करेंगे और उस व्हाट्सएप ग्रुप में आपको नोटिफिकेशन और लिंक मिलते रहेंगे ऑनलाइन क्लासेस के। साथ ही में अगर हम आपको हमारा पढ़ाने का तरीका थोड़ा स्लो लगता है तो आप यूट्यूब की सेटिंग में जाके प्लेबैक स्पीड को आप चेंज कर सकते हैं, आप उसको बढ़ा सकते हैं 1.25, 1.50, 1.75 या डबल स्पीड भी आप कर सकते हो 2.0 पे रख के। डबल स्पीड करोगे तो आपका 10 मिनट की वीडियो 5 मिनट में हो जाएगी, आधा टाइम आपका बचेगा। और ये सबसे ज़्यादा आपको कहाँ पे इस्तेमाल करनी है, आप जब रिवाइज़ करते हैं किसी भी चीज़ को, रिवीजन करते हैं, तो आप वीडियो की स्पीड बढ़ा लें, क्योंकि आपको पहले ही चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। तो आप वीडियो की स्पीड बढ़ाओगे तो आपका टाइम बचेगा, रिवाइज़ करने में आपको हेल्प मिलेगी। तो आप वहाँ पे प्लेबैक स्पीड को तो बढ़ा लें। वैसे भी अगर आपको स्लो लगता है हमारी क्लास तो आप स्पीड को चेंज कर सकते हैं, थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए हमारी आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है Adduction एंड Abduction. Adduction और Abduction, जिस तरह से फ्लेक्शन और एक्सटेंशन हमारी बॉडी की बेसिक मूवमेंट्स थी, उसी तरह से Adduction और Abduction भी हमारी बॉडी की बेसिक मूवमेंट्स होती हैं। तो आज की हम वीडियो में हम देखेंगे Adduction और Abduction क्या होता है, कौन-कौन से हमारे जॉइंट्स में Adduction एंड Abduction वाली मूवमेंट्स होती हैं, वो हम आज फोटो के जरिए आपको दिखाएंगे यहाँ पे। और लास्ट में हम देखेंगे कि हाइपर Adduction जो है वो क्या होता है और कौन से जॉइंट में होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Abduction से। Abduction का मीनिंग होता है मूव्ड अवे। तो यहाँ पे आपको पता है हम जितनी भी अपनी फंडामेंटल मूवमेंट्स हैं वो हम डिराइव करते हैं, आ, उसके लिए रेफरेंस पॉइंट होता है हमारा एनाटॉमिकल पोजीशन। ये आपकी एनाटॉमिकल पोजीशन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला लेटरल व्यू है, ये पोस्टीरियर बैक साइड वाला व्यू है और ये एंटीरियर सामने वाला व्यू है। तो हमने जो आपको बताया था फ्लेक्शन और एक्सटेंशन वाली वीडियो में कि हमारे बॉडी जॉइंट्स कुछ जो बेंड करते हैं, आगे की तरफ बेंड करते हैं, घुटना पीछे की तरफ, हिप जॉइंट आगे की तरफ, शोल्डर जॉइंट बाजू, बाजू को आगे लेके आता है। तो ये सारी फ्लेक्शन और एक्सटेंशन वाली मूवमेंट्स थी। वैसे ही आज अगर आप एंटीरियर या पोस्टीरियर व्यू देखोगे, अगर आप एंटीरियर व्यू देखते हैं तो यहाँ पे देखिए कि बॉडी के सेंटर लाइन के साइड पे कुछ ऐसे बॉडी पार्ट्स हैं जो आ, हम बॉडी से दूर लेके जा सकते हैं। जैसे आपकी आर्म्स हैं, आप बाजू को यहाँ से इस साइड लेके यहाँ तक लेके आ सकते हैं। ये वाली आर्म को आप घुमा के यहाँ पे लेके आओगे तो साइड पे चली जाएगी, दूर चली जाएगी बॉडी से, सेंटर लाइन से दूर चली जाएगी। वैसे ही आपकी लेग्स जो हैं, टांगे जो हैं, उसको भी आप ऐसे साइड पे लिफ्ट कर सकते हैं इस साइड पे। तो यहाँ से क्या होगा, सेंटर लाइन से आपकी लेग दूर चली जाएगी, यहाँ से दूर जाएगी, ठीक है। इसी तरह से दूसरी साइड भी दूसरी लेग दूर जा सकती है। तो कुछ हमारे बॉडी पार्ट्स ऐसे हैं जो हमारी बॉडी से दूर भी जा सकते हैं। तो ये Abduction मूवमेंट होती है, वो क्या है, हमने ऊपर देखा ना क्या है, मूव्ड अवे, दूर लेके जाना। किससे दूर लेके जाना? आपकी बॉडी की जो सेंटर लाइन होती है, बिल्कुल मिडल में, सेंटर में जो लाइन होती है, उससे दूर लेके जाना। अगर आप बॉडी पार्ट को दूर लेके जा रहे हो उसको बोलते हैं Abduction, और बॉडी पार्ट को वापस पास लेके आ रहे हो उसको बोलते हैं Adduction. जैसे लिखा हुआ है लेटरल, लेटरल क्या होता है? साइड। जैसे यहाँ पे देखो लेटरल व्यू, साइड वाला व्यू, लेटरल होता है साइड, लेटरल मूवमेंट, साइड में मूवमेंट, साइड में लेके जाओगे दूर ही जाएगी। Lateral movement of body parts, हमारे बॉडी पार्ट्स जैसे आपकी आर्म्स और आपकी लेग्स, ये हमारी बॉडी पार्ट्स हैं, इनकी lateral movement. Lateral movement of body parts away from, किससे दूर? ये मिड लाइन है, मिड लाइन से दूर, away from mid line of body, उसको बोलते हैं Abduction. दूसरा है add, A double D, adduction, add, add करना, ऐड करना, वापस जोड़ना, मतलब जो आपने बाजू दूर लेके गए हो उसको वापस बॉडी के पास लेके आना, बॉडी की सेंटर लाइन के पास लेके आना, ऐड कर देना उसको वापस, तो उसको बोलते हैं Adduction. क्या है? Movement of body parts medially towards mid line of body. ये बॉडी की मिड लाइन है तो मीडियली, मीडियली मतलब मिड लाइन की तरफ, लेटरल मतलब साइड की तरफ, मीडियल मतलब मिड लाइन की तरफ। तो मिड लाइन की तरफ मूवमेंट करना बॉडी की मिड लाइन की तरफ, किसकी? बॉडी पार्ट्स की, उसको क्या बोलते हैं? Adduction. तो समझ आ गया कि Abduction हो गया बॉडी पार्ट्स को दूर लेके जाना, Adduction हो गया बॉडी पार्ट्स को पास में लेके आना। वही इनकी ये डेफिनेशंस हैं, हमने हर एक वर्ड को बताया है कि ये वर्ड्स क्यों लिखे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको पता चल गई आपको Adduction क्या होती है और Abduction क्या होती है। अभी हम देखेंगे कि हमारे कौन-कौन से बॉडी पार्ट्स में Adduction और Abduction होती है। सबसे पहले हमने एग्जांपल वहां पे भी देखी, आपको समझाया भी है कि हमारा जो एनाटॉमिकल पोजीशन में हमारी शोल्डर जो होता है, हमारी आर्म्स होती हैं, वो साइड पे होती हैं बॉडी के, ठीक है। जब हम अपनी आर्म्स को वहां साइड से लिफ्ट करके लेटरल मूवमेंट करते हैं तो वो दूर चली जाती हैं हमारी बॉडी की सेंटर लाइन से। तो ये शोल्डर Abduction है। अगर आप आर्म्स को लेके जाओगे इसको बोलेंगे शोल्डर Abduction, वापस ले आओगे तो बोलेंगे शोल्डर Adduction, ठीक है। उसके बाद ये सिटिंग व्यू है, यहाँ पे देखो ये दूर लेके गई है, ये फीमेल जो है इसने आर्म्स को दूर लेके गई है, ये है शोल्डर Abduction. जब वापस लाएगी तो शोल्डर Adduction, ठीक है।
यहाँ पे आप देखिए जिस तरह से शोल्डर Abduction हो रही है, दूर जा जा रही है, लेटरल लेटरल मूवमेंट हो रही है, लेटरल मूवमेंट, ठीक है। उसी तरह से हमारी लेग्स की भी लेटरल मूवमेंट होती है, साइड में हम लेग्स को भी लेके जा सकते हैं। जैसे इस इंडिविजुअल ने, जैसे इस फोटो में देखिए यहाँ पे बराबर थी, एनाटॉमिकल पोजीशन में लेग्स सीधी होती हैं, वो दूर लेके चला गया, तो ये होगी हिप Abduction. यहाँ पे देखिए ये फोटो में क्लियर हो जाएगा। नॉर्मल पोजीशन ये है, तो दूसरी लेग यहाँ पे होगी नॉर्मल पोजीशन में, जैसे यहाँ पे देखिए। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने लेग्स को लिफ्ट कर दिया साइड पे, लेटरल मूवमेंट कर दी। जब लेटरल मूवमेंट कर दी तो Abduction होगी। Abduction कौन से जॉइंट पे हो रही है, ये हिप जॉइंट पे हो रही है, इसको बोलते हैं हिप Abduction. पहले वाली शोल्डर जॉइंट पे हो रही थी, उसको बोल रहे थे शोल्डर Abduction. जब वापस लाएंगे तो लेग्स वापस आ जाएंगी, वापस आएगी तो उसको Adduction बोलते हैं। कौन पे, कौन से जॉइंट पे हो रही है, हिप पे, तो उसको बोलेंगे हिप Adduction. ये होगी हिप Abduction, हिप Adduction. उसके बाद अब आपकी आई है टर्न आपकी फिंगर्स की। तो क्या आपकी फिंगर्स में Adduction Abduction होती है? जी हाँ, जिस तरह से हमारी बॉडी की सेंटर लाइन थी, इसीलिए हमारे हाथ की भी एक सेंटर लाइन होती है। यहाँ पे देखिए आप इस फोटो में देखिए, हम बना के आपको दिखा रहे हैं कि ये सेंटर लाइन है हाथ की, यहाँ पे देखिए सेंटर लाइन है हाथ की। तो जब आपकी जो साइड वाली फिंगर्स हैं ये सेंटर लाइन से दूर जाती हैं, लेटरल मूवमेंट होती है, जैसे इस फोटो में हुई है, इस फोटो में मूवमेंट हुई, फिंगर्स दूर चली गई, तो इसको बोलते हैं Abduction ऑफ फिंगर्स। जब ये पास आएंगी वापस, इसको बोलते हैं Adduction ऑफ फिंगर्स। ये फ्रंट एंटीरियर व्यू है, ये वाला पोस्टीरियर व्यू, ये वाला एंटीरियर व्यू, ठीक है। तो एंटीरियर व्यू में देखिए ये नॉर्मल पोजीशन है, ये एडक्टेड पोजीशन है, यहाँ से फिंगर्स को दूर लेके जाओगे तो Abduction हो जाएगी फिंगर्स की, पास लेके आओगे फिंगर्स की Adduction हो जाएगी। और कौन से ज्वाइंट में Abduction Adduction हो सकती है? सेम जैसे हाथ की उंगलियां हैं वैसे पाँव की उंगलियां होती हैं। पाँव में भी बिल्कुल सेंटर में एक लाइन होती है यहाँ पे, अगर यहाँ से आपकी फिंगर्स दूर जाती हैं तो उसको क्या बोलते हैं, उसको टोज, पाँव की जो फिंगर्स होती है, उंगलियां होती हैं, उनको टोज बोलते हैं। तो ये टोज Abduction है, दूर जा रही हैं, ये पास आ रही हैं, यहाँ वापस आ गई, ये टोज Adduction होगी, ठीक है। तो ये कुछ आपकी एग्जांपल्स थी कुछ ज्वाइंट्स की, Abduction और Adduction कौन कौन से ज्वाइंट में होती है। इसके साथ ही एक जुड़ता हुआ टॉपिक है हाइपर Adduction. हाइपर हो गया एक्स्ट्रा, ठीक है। तो हाइपर Adduction क्या है? Continuation of adduction post the anatomical position. Anatomical position के आगे लेके जाना किसको? Adduction को। Adduction क्या होता है? वापिस लेके आना। तो जब वापिस लेके आ रहे हो अपनी आर्म को आप यहाँ पे लेके आ गए, ये एनाटॉमिकल पोजीशन है, उससे भी आप आगे लेके जा सकते हो ना अक्रॉस द बॉडी. जब अक्रॉस द बॉडी लेके जाओगे, जहां पर जहां तक अपनी आप लेके आ जाओगे, तो इस एनाटॉमिकल पोजीशन से जो एक्स्ट्रा आगे जो मूवमेंट हो रही है उसको बोलते हैं हाइपर Adduction. हाइपर ऐड कर लिया आपने, एक्स्ट्रा ऐड कर लिया, जो एनाटॉमिकल पोजीशन जहाँ से लेके गए थे वहाँ तक ही नहीं, उसके आगे चले गए आप, उसको हाइपर Adduction बोलते हैं। जैसे आपकी शोल्डर, ये कि ये होगी आपकी शोल्डर हाइपर Adduction, वैसे ही आपकी हिप हाइपर Adduction भी होती है। आप अपनी लेग्स को यहाँ पे है, यहाँ से वापस लाओगे तो यहाँ तक, इसके बाद आप क्रॉस भी कर सकते हो, ये वाली इस लेफ्ट लेग जो है इसको क्रॉस करके इधर लेके आ सकते हो, तो ये होगी hyper adduction of hip joint, ठीक है। तो आज का टॉपिक हमारा यही था, Adduction और Abduction, जिसमें हमने देखा कि सबसे पहले कि Adduction और Abduction कौन सी मूवमेंट्स होती हैं, लेटरल मूवमेंट्स, ठीक है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि कौन कौन से जॉइंट में होती है, एक होती है शोल्डर Adduction Abduction, एक होती है आपकी हिप Adduction Abduction, एक होती है फिंगर्स Adduction Abduction, एक होती है आपकी टोस Abduction Adduction. और लास्ट में हमने देखा कि हाइपर Adduction जो है वो क्या होती है, जब एनाटॉमिकल पोजीशन से हमारी बाजू आगे आ जाए उसको बोलते हैं हाइपर Adduction ऑफ शोल्डर, यहाँ पे शोल्डर जॉइंट, और अगर हिप में होगी तो वो होगी आपकी hyper adduction of hip joint. ये आज का हमारा टॉपिक था। इससे पहले हमने आपको बताया है फ्लेक्शन और एक्सटेंशन क्या है, कौन-कौन से जॉइंट्स में होती है, हाइपर एक्सटेंशन क्या होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे आपका रोटेशन एंड सर्कमडक्शन। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, thank you.